तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको business loan लेना है, आपका कोई न्यू बिजनेस है या आप कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस है उसको बढ़ाना चाहते हो और उसके लिए लोन लेना चाहते हो, तो लोन आप कहां से अप्लाई कर सकते हो जिसमें आपको अच्छी खासी सब्सिडी वगैरह देखने को मिल जाती है। तो इसके लिए आप आ सकते हो यहाँ पे jansamarth की ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पे देखिए आपको सारी गवर्नमेंट स्कीमों जो है अंडर एक प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएंगी, जहां पे आपको देखिए ई किसान उपज निधि हो गया, एग्रीकल्चर लोन हो गया, रिन्यूएबल एनर्जी हो गया, एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर लोन हो गया, लिवलीहुड लोन, एजुकेशन लोन। इसके अलावा यहाँ पे देखिए चलती है बिजनेस एक्टिविटी लोन, जिसमें यहाँ पे देखिए छह स्कीमें देखने को मिल जाएंगी आपको business loan की, जिसमें अगर आपको कोई न्यू बिजनेस स्टार्ट करना है या आपको कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस है उसको बढ़ाना है, उसके लिए आप लोन ले सकते हो। अब यहाँ पे अगर हम स्कीमें देखें तो काफी सारे यहाँ पे छह स्कीमें जैसे यहाँ पे चलती हैं। सबसे पहले ये प्रधानमंत्री इंप्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम स्कीम, तो इस स्कीम के बारे में आप देख सकते हो, यहाँ पे एलिजिबिलिटी चेकआउट कर सकते हो। वेवर मुद्रा स्कीम है, इसके अलावा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है, प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स है, स्ट्रीट वेंडर्स जो हैं जो ठेले वगैरह लगाते हैं तो उन लोगों को जो है यहाँ पे लोन प्रोवाइड किया जाता है इस स्कीम से। Self employed scheme for manual severages के लिए जो है यहाँ पे लोन मिलता है। इसके अलावा स्टैंड अप इंडिया स्कीम चलती है। तो ये स्कीमें यहाँ पे चलती हैं business loan की। अब अगर आपको अपनी एलिजिबिलिटी चेकआउट करनी कैसे कर सकते हो, तो सिंपली देखिए यहाँ पे चेक एलिजिबिलिटी का आपको लिंक मिल जाएगा। चेक एलिजिबिलिटी पे जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपको कुछ अपनी इन्फॉर्मेशन वगैरह डालनी पड़ेगी। आपको हैंडलूम वेवर या हाथ जो कढ़ाई बुनाई का काम होता है उससे जुड़ा कोई बिजनेस स्टार्ट करना है तो वो आप सेलेक्ट कर दीजिएगा। मैनुअल सीवरेज से जुड़ा अगर कोई आपको लोन लेना तो उसके लिए ले सकते हो, स्ट्रीट वेंडर्स के लिए लोन लेना तो उसके लिए ले सकते हो, या कोई भी अदर business loan, जैसे हमको अदर कोई business loan लेना है। यहाँ पे आपका जो बिजनेस है वो आपको स्टार्ट करना है कि एग्जिस्टिंग है आपका पहले से ही है, तो हमको जैसे कोई नया बिजनेस स्टार्ट करना है। अब यहाँ पे आपने क्लास एट्थ आप पास हो कि नहीं हो तो है तो यस कर दीजिएगा। इसके अलावा आपने ईडीपी ट्रेनिंग मतलब इंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम कम से कम दो वीक का करा हुआ है कि नहीं करा हुआ, अगर करा हुआ है तो यस कर दीजिएगा, नहीं करा हुआ तो नो कर दीजिएगा। अब यहाँ पे आपके बिजनेस का नेचर क्या है, तो हमको कुछ मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ी जो है कोई बिजनेस स्टार्ट करना है। मैन्युफैक्चरिंग से जुड़े काफी वर्क होते हैं, वो आपको यहाँ पे स्टार्ट करना है, या बिजनेस या सर्विस प्रोवाइड करनी है। जैसे कि अगर आप मान लीजिए कोई कार गैराज वगैरह खोल रहे हो तो वो सर्विस प्रोवाइड करनी है। ट्रेडिंग वगैरह से जुड़ा कोई बिजनेस करते हो तो ट्रेडिंग आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो हमको जैसे मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा कोई बिजनेस स्टार्ट करना है। अब जेंडर क्या है आपका, तो जेंडर मेल है। यहाँ पे सोशल कैटेगरी आप अपनी सेलेक्ट कर दीजिएगा, general, OBC, SC, ST, minority, तो हमने ओबीसी सेलेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे एक्स सर्विस मैन हो या फिजिकल हैंडीकैप्ड आप हो कि नहीं हो, अगर हो तो यस कर दीजिएगा, नहीं हो तो नो कर दीजिएगा। इसके अलावा यहाँ पे आप कुछ यहाँ पे ऐसी स्टेट बताई गई, जैसे यहाँ पे जैसे उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश हो गया, जम्मू एंड कश्मीर, अंडमान निकोबार, इसके अलावा Lakshadweep, hilly areas, tribal areas, border areas, इन सब में से किसी भी एक एरिया में अगर आप रहते हो तो यस कर दीजिएगा, नहीं रहते हो तो नो कर दीजिएगा। तो यहाँ पे हमने नो कर दिया। अब यहाँ पे आपको लोकेशन सेलेक्ट करनी कि आपको गाँव में कोई बिजनेस स्टार्ट करना है या शहर में कोई करना है, तो यहाँ पे हमको शहर में करना है। अब यहाँ पे एप्लीकेंट टाइप क्या है, तो इंडिविजुअल है या नॉन इंडिविजुअल है, तो हमने यहाँ पे इंडिविजुअल सेलेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे जो आपकी एस्टिमेट कॉस्ट आएगी कितनी आएगी कि आपको जो बिजनेस स्टार्ट करना है कितना रुपया लगेगा। जैसे हमने मान लिया कि उसमें दो लाख रुपए लगेगा, टोटल दो लाख रुपए स्टार्ट करने में लग जाएगा, जिसमें हम अपनी तरफ से जो है बीस हजार का अमाउंट जो है इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो हमको एक लाख अस्सी हजार रुपए के लोन अमाउंट की जरूरत है। अब यहाँ पे जैसा आप कैलकुलेट एलिजिबिलिटी पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको आपकी जो भी इंफॉर्मेशन वगैरह डाली उसके हिसाब से जो है स्कीमें यहाँ पे खुल के आ जाएंगी। तो यहाँ पे दो स्कीमें आपके लिए आ गई, जिसमें पहली है प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम, जिसमें आपको एक लाख अस्सी हजार रुपए का लोन मिल रहा है और इसमें आपको तीस हजार रुपए की सब्सिडी भी मिल रही गवर्नमेंट की तरफ से। और इसको, इस लोन को आप मैक्सिमम पंद्रह सालों के लिए ले सकते हो। अठारह सौ तीस रुपए की आपकी ईएमआई बनेगी, नौ परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर अगर आप लेते हो पंद्रह सालों के लिए। इसके अलावा यहाँ पे देखिए कितना लोन मिलता है, तो आपकी जो भी प्रोजेक्ट कॉस्ट होगी, मतलब जो भी आपको बिजनेस स्टार्ट करना है उसका पंद्रह से लेके पैंतीस परसेंट तक लोन जो है वो यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाता है इस स्कीम में। जैसे आपको दस लाख का अगर लोन लेना तो मिनिमम पंद्रह परसेंट और मैक्सिमम पैंतीस परसेंट तक प्रोजेक्ट कॉस्ट का लोन प्रोवाइड करा जाता है। अब वो भी डिपेंड करेगा सोशल कैटेगरी कि आप जनरल हो, एस सी एस टी हो, ओबीसी हो, माइनॉरिटी हो, लोकेशन आपकी किस जगह पे है बिजनेस की और जेंडर आपका क्या है। तो तीन चीजों पर वुमेन्स के लिए जो है यहाँ पे थोड़ा सा ज्यादा बेनिफिट देखने को मिलता है। तो यहाँ से आप स्कीम देख सकते हो। नेक्स्ट स्कीम यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रधानमंत्री मुद्रा योजना स्कीम से भी आपको लोन मिल जाएगा एक लाख अस्सी हजार रुपए का। तीन हजार आठ सौ बीस रुपए की आपकी ईएमआई बनेगी। मैक्सिमम पांच साल के लिए आप लोन ले सकते हो इस स्कीम से। दस परसेंट के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आपको लोन ऑफर करा जाता है। अब अगर आपको स्कीमों के बारे में डिटेल में जानना है, जैसे सबसे सबसे पहले देखते हैं प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, तो इसमें व्यू स्कीम पे आप क्लिक करोगे तो इसके अंदर भी तीन टाइप की स्कीमें चलती हैं। देखिए शिशु कैटेगरी आती है जिसमें पचास हजार तक का लोन ले सकते हो, किशोर कैटेगरी आती है जिसमें पचास हजार से पांच लाख के बीच का लोन अमाउंट ले सकते हो, और तरुण कैटेगरी आती है जिसमें पांच लाख से दस लाख के बीच का business loan जो है ले सकते हो। ट्रेडिंग से जुड़ा कोई बिजनेस है, मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा या सर्विस सेक्टर से जुड़ा कोई बिजनेस है, उसके लिए आप यहाँ से लोन ले सकते हो। अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह आप चेकआउट कर सकते हो, क्या क्या जो है डॉक्यूमेंट लगेंगे ये आप लिस्ट वगैरह देख सकते हो। अब यहाँ पे जैसे ये रहा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, अगर आपको देखिए यहाँ पे दूसरी pmegp loan के बारे में, स्कीम के बारे में जानना, स्कीम पे क्लिक करोगे, जैसे यहाँ पे देखिए उन्होंने बताया गया मैन्युफैक्चरिंग में देखिए मैक्सिमम पचास लाख तक का लोन मिल जाता है और सर्विस सेक्टर से जुड़े बिजनेस में बीस लाख रुपए तक का मैक्सिमम लोन मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि अठारह साल या उससे ऊपर की आपकी एज होनी चाहिए, आप कितने पढ़े लिखे हो, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रिक्वायर नहीं होती अगर आप दस लाख तक का लोन लेते हो, लेकिन अगर उससे ऊपर का लोन लेते हो फिर आपको अपनी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिखानी पड़ती है। कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप चेकआउट कर सकते हो। और जिस स्कीम से भी आपको लोन लेना है, तो जैसे यहाँ पे हमको pmegp loan scheme से लोन लेना है, क्योंकि यहाँ पे सब्सिडी वगैरह भी मिल रही है और mudra loan में आपको सब्सिडी वगैरह देखने को नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे इस स्कीम के बारे में आप जैसे यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करो या एडिट करनी है इन्फॉर्मेशन तो एडिट भी कर सकते हो। तो प्रोसीड पे जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आप अपनी डिटेल्स को रिव्यू कर सकते हो कि बिजनेस है, यहाँ पे हमको न्यू बिजनेस स्टार्ट करना है, एट्थ पास है हम, ईडीपी ट्रेनिंग हमने नहीं करी हुई है, मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा कोई बिजनेस स्टार्ट करना है, मेल है, ओबीसी है, ये सब इन्फॉर्मेशन देख के आप यहाँ से देख सकते हो। और कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो ये आपको एक और जो है वेबसाइट पर ट्रांसफर कर देगा। इस वेबसाइट का देखिए नाम है प्रधानमंत्री इंप्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम। तो यहाँ पे डायरेक्ट जो है आपको इस वेबसाइट पर ट्रांसफर कर दिया जाएगा, या आप सिंपली इसी वेबसाइट पर डायरेक्ट आ सकते हो। और यहाँ पे देखिए अप्लाई फॉर न्यू यूनिट, क्योंकि हमको नया एप्लीकेशन अप्लाई करना है तो यहाँ पे अप्लाई का आपको लिंक मिल जाएगा। फिर देखिए आपके लिए यहाँ पे फॉर्म खुल के आ जाएगा। इस फॉर्म को पूरा आपको फिलअप करना पड़ेगा, एक एक चीज आपको यहाँ पे डालनी पड़ेगी। जैसे आधार नंबर हो गया अपना, ई I D number हो गया, वो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। एप्लीकेंट की जो है यहाँ पे नाम डालना पड़ेगा, आधार कार्ड में जो भी उसका नाम होगा। इसके अलावा कौन सी एजेंसी से आप स्पॉन्सर लेना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए आपको के वी आई सी मिल जाएगा, K V I B, D I C या फॉरेन बोर्ड।
इसके अलावा यहाँ पे आपको स्टेट सेलेक्ट करना पड़ेगा, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना पड़ेगा, इंडिविजुअल हो स्टेट हो, स्टेट आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, इंडिविजुअल जेंडर आप सेलेक्ट कर सकते हो, एज आपकी कितनी है, कैटेगरी आपकी क्या है, ये सब इन्फॉर्मेशन। फिर यहाँ पे कम्युनिकेशन एड्रेस हो गया, क्वालिफिकेशन हो गया, मोबाइल नंबर हो गया। इसके बाद आपको जो है यहाँ पे अपनी ईडीपी ट्रेनिंग वगैरह करी अगर आपने है तो उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डालनी पड़ेगी। प्रोजेक्ट कॉस्ट पूरी भी यहाँ पे बतानी पड़ेगी, कितना आपको जो है प्रोजेक्ट कॉस्ट मिलेगा, कितना आप इंप्लॉयमेंट दोगे दूसरों को, क्योंकि आप अगर कोई बिजनेस स्टार्ट करते हो कुछ लोगों को जो है अपने बिजनेस में जो आप लगाओगे उनको जो है एम्प्लॉयमेंट दोगे तो गवर्नमेंट भी जो है यहाँ पे आपको लोन आराम से प्रोवाइड कर देता है अगर आप कुछ लोगों को एम्प्लॉयमेंट वगैरह प्रोवाइड करते हो। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट बाइनेंस बैंक का आपको जो है डिटेल्स वगैरह डालनी पड़ेगी, फिर अल्टरनेट बाय, फिर यहाँ पे दूसरा बैंक की डिटेल्स आपको डालनी पड़ेगी, उसका आईएफएससी नंबर, इसे आप सब इन्फॉर्मेशन डाल के सेव एप्लीकेशन डाटा पे आप क्लिक कर दोगे तो आप यहाँ पे सबमिट कर दोगे। सबमिट करने के बाद जो है आपको आगे का प्रोसेस जो है यहाँ पे बता दिया जाता है कि आपको क्या करना है। आपको बैंक में जाना है, वहाँ पे आपको जो है इस फॉर्म को लेके जाना होता है और वहाँ से फिर आपको लोन मिल जाता है इस स्कीम से। तो इस तरीके से आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इस वेबसाइट की जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो अगर आप भी business loan लेना चाहते हो और किसी भी टाइप का business loan लेना चाहते हो, जैसे यहाँ पे काफी सारे बिजनेस वगैरह आपको बताएगा, तो यहाँ पे देखिए आप स्कीमों की डिटेल्स देख सकते हो और यहाँ से आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। जिस भी स्कीम से आपको लोन चाहिए उस स्कीम से आप अप्लाई कर सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पे अलग अलग बिजनेस की स्कीमें चलती हैं यहाँ पे। ये तो हमने अभी आपको दो स्कीमें बताई, इसके अलावा और भी है जैसे हैंडलूम वेवर्स की है, इसके अलावा मैनुअल सीवरेज वगैरह लोन के लिए भी मिलता है, इसके अलावा जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनके लिए भी लोन मिलता है, उसकी अलग स्कीमें चलती है। अगर आप देखिए इनमें से किसी अदर स्कीम के बारे में हमसे इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो तो हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स से कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो, तो हम नेक्स्ट में उसी का जो है वीडियो बना देंगे। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको लोन्स के ऑफर जानने हैं किसी भी बैंक के, चाहे वो होम लोन हो, पर्सनल लोन हो, कार लोन हो, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, तो ऑफर वगैरह की link, rate of interest, features, benefit आप यहाँ से डिटेल से चेकआउट कर सकते हो। तो इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। तो वीडियो अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आप अगर आपकी कोई क्वेरी वगैरह है business loan से रिलेटेड तो हमारे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।